अब हम पढ़ेंगे exercise seven point one question number first. कह रहा है कि साइन टू एक्स का इंटीग्रेशन ज्ञात करें, यानी integration of sine two x d x बराबर साइन एक्स का इंटीग्रेशन होता है cos x minus cos x और टू कांस्टेंट है तो टू या इंटीग्रेशन में भाग हो जाता है, तो फाइनली और प्लस सी कांस्टेंट, तो answer minus cos two x और इसे हम लिख सकते हैं वन बट हर हर में टू है तो हम इसे ऐसे लिख सकते हैं वन बट्टे टू वन बट्टे two cos two x plus c minus one बटे two cos two x plus c. दूसरा क्वेश्चन क्या है? दूसरा क्वेश्चन है कॉस थ्री एक्स का इंटीग्रेशन क्या, तो कॉस थ्री एक्स का इंटीग्रेशन होगा कॉस का हो जाएगा माइनस सॉरी कॉस का हो जाएगा साइन एक्स, तो साइन थ्री एक्स और थ्री एक्स तो इसलिए कांस्टेंट थ्री तो थ्री से भागा हो जाएगा प्लस सी। इस प्रकार ई के पावर एक्स ई के पावर टू एक्स का इंटीग्रेशन इसका होगा ई के पावर एक्स का ई के पावर एक्स ही होता है, ई के पावर एक्स का ई के पावर एक्स और टू है इसलिए टू से भागा, इसका हो जाएगा वन बट्टे टू ई के पावर टू एक्स और plus constant c. Question number fourth करा है कि ए के पावर एक्स प्लस बी के होल स्क्वायर इसका इंटीग्रेशन क्या होगा, a x plus b power में एक जुटेगा यानी पावर में एक बढ़ेगा और उतना से भागा। और उसके बाद देखते हैं कि ए के पावर ए एक्स है तो जो ए है वो क्या हो जाएगा, भाग में हो जाएगा, यानी इसका फाइनल आंसर आ जाएगा ए, कह सकते हैं कि एक बट्टे three a into a x plus b के पावर थ्री प्लस सी।
क्वेश्चन नंबर फिफ्थ करा है कि sine two x minus four e के पावर थ्री एक्स, इसका इंटीग्रेशन निकालना है डी एक्स। तो साइन टू एक्स का इंटीग्रेशन हो जाएगा minus cos two x two x two x और साथ बटा में टू, उसके बाद माइनस माइनस तो माइनस और कांस्टेंट है और ई के पावर एक्स का हो जाएगा ई के पावर एक्स और थ्री कांस्टेंट तो थ्री से बारह, यानी फाइनल आंसर हो जाएगा माइनस वन बट्टे two cos two x minus four बट्टे थ्री ई के पावर थ्री एक्स प्लस सी।